हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे माध्यमिक शिक्षा आयोग या मुदालियर आयोग। हमें पता है स्वतंत्रता के बाद उच्च शिक्षा में सुधार के लिए विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का गठन हो गया था, क्योंकि पिछले वीडियो में हमने विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ही पढ़ा था। परंतु माध्यमिक शिक्षा में अब भी सुधार की आवश्यकता महसूस की जाती रही। स्वतंत्रता के बाद माध्यमिक शिक्षा में सुधार के लिए अभी तक किसी भी आयोग का गठन नहीं हुआ था। सन 1948 में केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड ने माध्यमिक शिक्षा में सुधार के लिए एक आयोग के गठन का सुझाव दिया और सरकार ने आयोग के सुझावों को मानकर एक आयोग का गठन किया 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन में, जिसे हम माध्यमिक शिक्षा आयोग के नाम से जानते हैं, क्योंकि माध्यमिक शिक्षा में सुधार के लिए आयोग का गठन किया गया था। आयोग के अध्यक्ष मद्रास विश्वविद्यालय के उपकुलपति डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर थे। इन्हीं के नाम पर इसको हम मुदालियर आयोग भी कहते हैं। जनरली हम देखते हैं कि आयोग के अध्यक्ष के नाम पर ही आयोग को जाना जाता है। अगर हम लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की बात करें तो इनको आपने विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के एक प्रमुख सदस्य के रूप में भी देखा होगा। आयोग के प्रमुख सदस्य Shrimati Hansa Mehta, doctor A N Basu, doctor Christie, doctor Kaludas, A T Vyas आदि थे। ठीक है, ये आयोग के प्रमुख सदस्य हैं। इसके बाद आयोग का प्रतिवेदन, रिपोर्ट ऑफ द कमीशन, आयोग ने अपनी रिपोर्ट कब दी? तो आयोग ने माध्यमिक शिक्षा से जुड़े प्रमुख लोगों के सुझावों को सुना, उनके सुझावों को जाना, उनके सुझाव लिए और समझा, तत्पश्चात अपनी रिपोर्ट तैयार की। आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार के सामने 29 अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को रखी। ठीक है, डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये रिपोर्ट 244 पृष्ठों में थी, एक विस्तृत रिपोर्ट थी जो कि 244 पृष्ठों में थी, जिसमें कुल 15 अध्याय थे, 15 पार्ट में डिवाइड थी। इसके बाद है आयोग के उद्देश्य और कार्य क्षेत्र, किसके लिए आयोग बनाया गया था, objectives and working area of the commission. माध्यमिक शिक्षा आयोग के प्रमुख उद्देश्य और कार्य क्षेत्र निम्नवत हैं। उद्देश्य तो बहुत सारे थे, लेकिन जो प्रमुख उद्देश्य हैं, प्रमुख कार्य क्षेत्र हैं, उनकी हम बात करेंगे। तो सबसे पहला है माध्यमिक शिक्षा में शैक्षिक स्तर को सुधारना। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा आयोग है तो सब कुछ इसका काम किस पर फोकस होगा, माध्यमिक शिक्षा पर फोकस होगा। माध्यमिक शिक्षा में पाठ्यचर्या, स्कूल विषयों से संबंधित सुझाव देना, किस तरह की पाठ्यचर्या होगी, किस तरह के विषय होंगे। माध्यमिक शिक्षा में प्रशासन और संगठन के संबंध में सुझाव देना, किस तरह से शिक्षा का क्रियान्वयन होगा, प्रशासनिक व्यवस्था कैसी रहेगी, ठीक है, संगठन किस तरह का होगा, इसके संबंध में सुझाव देना। इस स्तर में यानी कि माध्यमिक स्तर, स्तर में शैक्षिक प्रणाली, शिक्षकों के वेतन आदि के संबंध में सुझाव देना भी एक उद्देश्य था।
अब इसके बाद आते हैं माध्यमिक शिक्षा आयोग की सिफारिशें एवं सुझाव। क्या सुझाव दिए, suggestions and recommendation of secondary education commission. तो आयोग द्वारा दिए गए प्रमुख सुझाव निम्न हैं, ठीक है। एक एक करके हम पॉइंट्स के थ्रू आयोग द्वारा दिए गए सुझावों को समझते हैं, क्योंकि आयोग ने तो बहुत सारे सुझाव दिए थे, सबको तो हम कवर नहीं कर सकते, जो महत्वपूर्ण है उन्हीं को यहाँ पर हमने मेंशन किया। तो सबसे पहला सुझाव क्या है कि माध्यमिक शिक्षा का उद्देश्य छात्रों का सर्वांगीण विकास करना, जिसमें कि व्यक्तित्व का विकास करना, नेतृत्व संबंधी विकास करना, नैतिकता का विकास करना, ठीक है। तो माध्यमिक शिक्षा का उद्देश्य छात्रों का सर्वांगीण विकास करना होना चाहिए, चौमुखी विकास करना होना चाहिए। माध्यमिक शिक्षा की आयु वर्ग जो था, आयोग ने 11 से 17 वर्ष होने का सुझाव दिया। नेक्स्ट है माध्यमिक शिक्षा को दो भागों में विभक्त कर दिया जाए, जिसमें कि 3 वर्ष की जूनियर माध्यमिक शिक्षा और 4 वर्ष की उच्चतर माध्यमिक शिक्षा, ठीक है, सीनियर माध्यमिक शिक्षा। जूनियर माध्यमिक शिक्षा में कक्षा 6, 7, 8 और उच्चतर माध्यमिक शिक्षा में कक्षा 9, 10, 11, 12 होंगे। अगला सुझाव क्या है कि माध्यमिक शिक्षा का क्रियान्वयन करने के लिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, एक बोर्ड बनाया जाए जो माध्यमिक शिक्षा का क्रियान्वयन, माध्यमिक शिक्षा किस तरह से चलेगी, ठीक है, उस पर निगरानी करे। तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को हर प्रांत में बनाया जाए। नेक्स्ट है माध्यमिक स्तर की पाठ्यचर्या का निर्माण स्थानीय परिस्थितियों को ध्यान में रखकर बनाया जाए, ठीक है, पाठ्यचर्या स्थानीय परिस्थितियों को ध्यान में रखकर बनाई जाए और पाठ्यचर्या की प्रकृति लचीली होनी चाहिए। पाठ्यचर्या की लचीली प्रकृति से हमारा क्या तात्पर्य है? ऐसी पाठ्यचर्या जिसमें सुधार किया जा सके, क्योंकि शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है और समाज की आवश्यकताएँ समय के साथ साथ बदलती रहती हैं। तो पाठ्यचर्या ऐसी होनी चाहिए जिसमें कुछ विषय जोड़े भी जा सकें, हटाए भी जा सकें, उसे हम कहते हैं पाठ्यचर्या की लचीली प्रकृति। जैसे सपोज हम वैज्ञानिक युग में प्रवेश कर रहे हैं, ठीक है, कंप्यूटर युग में प्रवेश कर रहे हैं, तो हमारे विषय कैसे हो, कंप्यूटर विषयों को ऐड किया जा रहा है, तकनीकी विषयों को ऐड किया जा रहा है, तो पाठ्यचर्या की प्रकृति लचीली होनी चाहिए। पाठ्यचर्या में निम्न विषय शामिल होने चाहिए, जो जैसे कि मातृभाषा, गणित, संगीत, कला, शारीरिक शिक्षा, शिल्पकला आदि। नेक्स्ट अगला सुझाव क्या है कि वस्तुनिष्ठ परीक्षा प्रणाली पर जोर दिया जाए, ठीक है, जो निबंधात्मक परीक्षा प्रणाली थी उसको खत्म करके वस्तुनिष्ठ परीक्षा प्रणाली पर जोर दिया जाए। नेक्स्ट है छात्रों को रटने की जगह समझने पर जोर और क्रियाविधि तथा योजना विधि आदि शिक्षण विधियाँ अपनाई जाएँ। रटने पर जोर ना दिया जाए, योजना विधि जो कि मॉडर्न शिक्षण विधियाँ हैं, ठीक है, टीचिंग मेथड्स हैं, उनको अपनाए जाने का सुझाव दिया गया। नेक्स्ट है बालिकाओं की शिक्षा प्राप्त करने की पूर्ण स्वतंत्रता हो और उनकी शिक्षा को प्रोत्साहन देने के लिए बालिका विद्यालय खोले जाएँ, उनमें छात्रवृत्तियों भी बालिकाओं के लिए दी जाएँ, ऐसा भी सुझाव दिया गया था। नेक्स्ट है व्यावसायिक शिक्षा पर जोर दिया जाए और गाँव के निकट विद्यालयों में कृषि शिक्षा की व्यवस्था की जाए, ठीक है, स्थानीय आवश्यकताओं के आधार पर शिक्षा दी जाए। अगर गाँव के निकट कोई विद्यालय है तो उसमें कृषि शिक्षा की व्यवस्था की जाए।
इसके बाद अगला है, मूल्यांकन करते समय बाह्य परीक्षाओं की जगह आंतरिक परीक्षाओं पर जोर दिया जाए और मूल्यांकन के लिए योग्य शिक्षकों को ही चुना जाए। आंतरिक परीक्षाओं से मतलब है जो स्कूल की स्कूल में ही हूँ और बाह्य का मतलब है जिसके सेंटर दूसरे विद्यालय में जाएं, तो आंतरिक परीक्षाओं पर जोर दिया जाए और मूल्यांकन योग्य शिक्षक करें। जब योग्य शिक्षक होंगे तभी वो सही से मूल्यांकन बच्चे का कर पाएंगे। अगला सुझाव है, माध्यमिक स्तर पर एक विद्यालय में छात्रों की संख्या से संबंधित सुझाव दिया कि एक विद्यालय में छात्रों की संख्या सात से सात सौ पचास से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और एक शैक्षणिक सत्र कम से कम 200 दिनों का होना चाहिए। कम से कम 200 दिन विद्यालय में एक वर्ष में पढ़ाई होनी ही चाहिए। इसके बाद आता है माध्यमिक शिक्षा आयोग का मूल्यांकन, ठीक है, evaluation of secondary education commission. अब सबसे पहले देखते हैं गुणों की मेरिट्स। सबसे पहला गुण क्या है कि माध्यमिक शिक्षा का उद्देश्य छात्रों का चहुमुखी सर्वांगीण विकास करने पर जोर दिया गया। अच्छी बात है, छात्रों का शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो छात्रों का सर्वांगीण विकास करे, क्योंकि महात्मा गांधी ने कहा है शिक्षा से हमारा तात्पर्य बालक मन उसके आत्मा व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास करना है, ठीक है। दूसरा है माध्यमिक शिक्षा का क्रियान्वयन सुचारू रूप से करने के लिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के गठन का सुझाव दिया गया, ठीक है, ये भी एक इसका गुण है। नेक्स्ट है वस्तुनिष्ठ परीक्षा प्रणाली पर, तो जो कि हम मॉडर्न आधुनिक युग में देख रहे हैं, वस्तुनिष्ठ परीक्षा प्रणाली पर जोर दिया जा रहा है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम पर, ठीक है। अगला गुण क्या है कि रटने की जगह उत्तम आधुनिक शिक्षण विधियां, जैसे कि योजना विधि पर जोर दिया गया, शिक्षा का माध्यम मातृभाषा, शिक्षा का माध्यम मातृभाषा माध्यमिक स्तर पर करने का सुझाव दिया गया। और मातृभाषा में जब भी शिक्षा दी जाती है तो बच्चे वो आसानी से समझ लेते हैं। नेक्स्ट है बालिकाओं की शिक्षा को प्रोत्साहन दिया गया, ठीक है, तो ये भी एक इसका गुण है। इसके बाद देखते हैं दोषों की, डिमेरिट्स। सबसे पहला दोष क्या है कि पाठ्य विषयों की संख्या ज़्यादा कर दी गई, और जब भी पाठ्य विषयों की संख्या ज़्यादा होगी, ठीक है, व्यापक तो पाठ्यचर्या थी, अच्छी बात है, लेकिन दोषों में हम क्या बात करते हैं कि पाठ्यक्रम की, पाठ्यक्रम विषयों की, पाठ्य विषयों की संख्या ज़्यादा कर दी गई, जिससे छात्रों को शिक्षा बोझ लगने लगी। अगला दोष क्या है कि अंग्रेजी को अनिवार्य शिक्षा के रूप में करना गलत, ठीक है, आयोग ने सुझाव दिया कि अंग्रेजी अनिवार्य होनी चाहिए, लेकिन अंग्रेजी को अनिवार्य शिक्षा के रूप में करना गलत था। अगला उद्देश्य क्या है कि बहुउद्देशीय स्कूलों के निर्माण का सुझाव दिया गया, जो कि भारत जैसे गरीब देशों के लिए सरल नहीं था। बहुउद्देशीय स्कूलों से हमारा क्या मतलब है, ऐसा स्कूल जो बहुत सारे उद्देश्यों को पूरा करे, यानी कि जिसमें बहुत विभिन्न विभिन्न प्रकारों की शिक्षा दी जा सके, चिकित्सा शिक्षा, खेल शिक्षा, हर तरह की शिक्षा उसमें दी जा सके। अगर ऐसे स्कूल को हम बनाते हैं मल्टी जो है, ठीक है, तो उसमें होगा क्या, ज़्यादा बजट आएगा, जो कि भारत जैसे गरीब देश के लिए सरल नहीं था। नेक्स्ट है, बालिकाओं की शिक्षा को प्रोत्साहन तो दिया गया है, तो हमने गुणों में बात कर ली कि बालिकाओं की शिक्षा को प्रोत्साहन दिया गया, लेकिन दोषों में हम क्या कहते हैं कि परंतु ये शिक्षा किस तरह से संपन्न होगी, बालिका शिक्षा किस तरह से संपन्न होगी, उसका कोई स्पष्ट सुझाव नहीं दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट अगला दोष क्या है कि धार्मिक शिक्षा के संबंध में सुझाव, जो कि गलत था। आयोग ने सुझाव दिया कि धार्मिक स्वतंत्रता देने की विद्यालयों को छूट होनी चाहिए, और जब भी हम धार्मिक स्वतंत्रता देते हैं तो इससे सांप्रदायिकता बढ़ती है। ठीक है, ऐसे हम इसको दोषों में लिख सकते हैं। तो ये आपका माध्यमिक शिक्षा आयोग, यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो सकते हैं वो मैंने यहाँ पर कवर करने की कोशिश की। अगर आप इन रिटन नोट्स का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसको आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से आप हमारे चैनल Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.